अतीत में चूँकि हम परमेश्वर के देह धारण को नहीं जानते थे, हम कई तरीकों से परमेश्वर का आकलन और उनका विरोध करते थे।
हाँ।
और इस तरह पछतावे की निशानियाँ बनाते थे।
सही कहा। सही कहा।
अब कम से कम सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों और आपकी सहमति के ज़रिए हम देह धारण के कुछ सत्य को समझ पाए हैं।
परमेश्वर का धन्यवाद।
जिससे हम ये महसूस कर पाए हैं कि परमेश्वर के देह धारण को जानना कितना महत्वपूर्ण है।
हाँ,
इसका सीधा असर इस बात पर है कि हमें बचाया जा सकेगा या नहीं और ये हमारे अंतिम भाग्य को प्रभावित करता है।
हाँ, सच में।
कल रात मैंने सर्वशक्तिमान परमेश्वर के इन वचनों को पढ़ा। भ्रष्ट मानव जाति को देह धारण किए हुए परमेश्वर के उद्धार की अत्याधिक आवश्यकता है। मुझे लगता है परमेश्वर के वचन का बेहतरीन बहुत ही व्यवहारिक अंश है और बहुत ही महत्वपूर्ण है।
परमेश्वर का
भ्रष्ट मानव जाति को परमेश्वर के देह धारण का उद्धार क्यों मिलना चाहिए? यह सत्य का ऐसा पहलू है जिसे मनुष्य को अतिशीघ्र समझना चाहिए।
हाँ।
कृपया इस पर हमारे साथ थोड़ा और संवाद करें ताकि हम सब सत्य के इस पहलू को समझ सकें।
हाँ सही कहा।
पर हमारे साथ थोड़ा और संवाद करें।
परमेश्वर के कार्य और परमेश्वर द्वारा इस्तेमाल किए गए लोगों के कार्य के बीच थोड़ा सा अंतर है। सत्य के इस पहलू के बारे में जानना आवश्यक है। कुछ आध्यात्मिक विशेषज्ञ और भाष्यकार किताबें भी लिखते हैं। अगर परमेश्वर उनका इस्तेमाल करते हैं तो वे भी मानव जाति को बचा सकते हैं।
यह सही है।
आमीन।
भाई ताओ, मुझे लगता है कि आप बिल्कुल गलत हैं। ऐसे बहुत सारे आध्यात्मिक विशेषज्ञ और भाष्यकार हैं। अगर वो वाकई मानव जाति को बचाने का काम करते हैं तो फिर उन्होंने ये काम पहले क्यों नहीं कर दिया?
हाँ, बात तो सही है।
अगर उनके द्वारा लिखी गई किताबें वाकई सत्य की किताबें थीं, तो फिर वो अपने आप को आखिर क्यों नहीं बचा पाए?
हाँ, ये सही बात सही लग रही है।
इसके अलावा उनकी किताबों को पढ़ने वाले लोगों में से कितने लोगों को बचाया गया? बात करते समय तथ्यों पर भी गौर कर लो।
आप
हाँ।
बात तो बिल्कुल मुझे भी सही लग रही है। आप जी हाँ।
अच्छा, सब लोग शांत हो जाइए। भाई लू का सवाल कि क्यों केवल परमेश्वर का देहधारण मानव जाति को बचा सकता है, मेरे विचार से यह बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है हमारे लिए।
हाँ।
सही है भाई लू, आपकी बातचीत जारी रखें।
ठीक है।
हाँ ठीक है, जारी रखते हैं।
भ्रष्ट मानव जाति को देह धारण किए हुए परमेश्वर के उद्धार की अत्यधिक आवश्यकता है। परमेश्वर के वचन का यह अंश परमेश्वर के देह धारण द्वारा भ्रष्ट मानव जाति के उद्धार के अर्थ को स्पष्ट करता है। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन को पढ़ें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, यह बिल्कुल इसलिए है क्योंकि शैतान ने मनुष्य के शरीर को भ्रष्ट कर दिया है और मनुष्य ही वह प्राणी है जिसे परमेश्वर बचाने का इरादा करता है। यह कि परमेश्वर को शैतान के साथ युद्ध करने और व्यक्तिगत तौर पर मनुष्य की चरवाही करने के लिए देह का रूप लेना ही होगा। केवल ये ही उसके कार्य के लिए फायदेमंद है।
मनुष्य की देह को शैतान के द्वारा भ्रष्ट किया गया है और बिल्कुल अंधा कर दिया गया है और गंभीर रूप से नुकसान पहुँचाया गया है। परमेश्वर किस लिए व्यक्तिगत रूप से देह में कार्य करता है, उसका अत्यंत मौलिक कारण है, क्योंकि उसके उद्धार का विषय है मनुष्य जो देह से है, और क्योंकि शैतान भी परमेश्वर के कार्य को बिगाड़ने के लिए मनुष्य की देह का उपयोग करता है। शैतान के साथ युद्ध वास्तव में मनुष्य पर विजय पाने का कार्य है। ठीक उसी समय मनुष्य भी परमेश्वर के उद्धार का विषय है। इस रीति से देहधारी परमेश्वर का कार्य परम आवश्यक है। शैतान ने मनुष्य की देह को भ्रष्ट कर दिया और मनुष्य शैतान का मूर्त रूप बन गया है और ऐसी चीज़ बन गया है जिसे परमेश्वर के द्वारा हराया जाना है। इसी रीति से शैतान से युद्ध करने और मनुष्य को बचाने का कार्य पृथ्वी पर घटित होता है। शैतान से युद्ध करने के लिए परमेश्वर को अवश्य मनुष्य बनना होगा। यह अत्यंत व्यावहारिकता का कार्य है। मेंगफू, क्या तुम इसे पढ़ोगे?
हाँ जरूर। मनुष्य की देह को बहुत ज्यादा भ्रष्ट किया जा चुका है और ये कुछ ऐसा बन चुका है जो यहाँ तक कि खुले तौर पर परमेश्वर के अस्तित्व का विरोध भी करता है और उसे नकारता भी है। इस भ्रष्ट देह का उपचार करना बहुत ही मुश्किल है और देह के भ्रष्ट स्वभाव से निपटने या उसे बदलने से ज्यादा कठिन और कुछ नहीं है। शैतान परेशानियाँ खड़ी करने के लिए मनुष्य की देह के भीतर आता है और परमेश्वर के कार्य में गड़बड़ी डालने के लिए मनुष्य की देह का उपयोग करता है और परमेश्वर की योजना को बाधित करता है और इस प्रकार मनुष्य शैतान एवं परमेश्वर का शत्रु बन चुका है। मनुष्य को बचाए जाने के लिए पहले उस पर विजय पाना होगा। यही कारण है कि परमेश्वर चुनौती के लिए उठता है और देह में होकर आता है कि वो कार्य करे जिसे उसने करने का इरादा किया है और शैतान के साथ लड़े। उसका उद्देश्य मनुष्य का उद्धार है जिसे भ्रष्ट किया जा चुका है और शैतान की पराजय एवं उसका संपूर्ण विनाश है जो उसके विरुद्ध विद्रोह करता है। वो मनुष्य पर विजय पाने के अपने कार्य के जरिए शैतान को पराजित करता है और ठीक उसी समय भ्रष्ट मानव जाति का उद्धार करता है। इस प्रकार परमेश्वर एक बार में ही दो समस्याओं को हल करता है। जब परमेश्वर देह में कार्य कर रहा है तो वो वास्तव में देह में शैतान से युद्ध कर रहा है। जब वो देह में कार्य करता है तो वो आत्मिक आयाम में अपना कार्य कर रहा है और आत्मिक आयाम में अपने समस्त कार्य को पृथ्वी पर वास्तविक करता है। वो प्राणी जिस पर विजय पाया जाता है वो मनुष्य है जो उसके प्रति अनाज्ञाकारी है। वो प्राणी जिसे पराजित किया गया है वो शैतान का मूर्त रूप है जो परमेश्वर से शत्रुता में है, और वो प्राणी है जिसे अंततः बचाया जाता है वो भी मनुष्य ही है। इस रीति से ये परमेश्वर के लिए और भी अधिक जरूरी हो जाता है कि ऐसा मनुष्य बने जिसके पास एक जीवधारी का बाहरी आवरण हो, ताकि वो शैतान के साथ वास्तविक युद्ध करने में सक्षम हो एवं मनुष्य पर विजय पाए जो उसके प्रति अनाज्ञाकारी है और उसके समान ही बाहरी आवरण धारण किए हुए हो, जो उसके समान ही बाहरी आवरण का हो और जिसे शैतान के द्वारा नुकसान पहुँचाया गया हो। उसका शत्रु मनुष्य है, उसकी विजय का विषय मनुष्य है और उसके उद्धार का विषय मनुष्य है, जिसे उसके द्वारा सृजा गया था। अतः उसे अवश्य मनुष्य बनना होगा और इस रीति से उसका कार्य और अधिक आसान हो जाता है। वो शैतान को हराने और मनुष्य को जीतने में समर्थ है और उसके अतिरिक्त मनुष्य को बचाने में समर्थ है। परमेश्वर के वचन कितने मर्मभेदी हैं।
हाँ।
हाँ, बिल्कुल।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन से हम जान पाते हैं कि परमेश्वर के देहधारण द्वारा भ्रष्ट मानव जाति को बचाए जाने का कारण यह है कि मनुष्य की देह को शैतान ने पूरी तरह से छला और भ्रष्ट कर दिया है। पूरी मानव जाति शैतान के क्षेत्र में रहती है। वे अच्छे और बुरे, सुंदरता और कुरूपता के बीच अंतर नहीं कर सकते। वे सकारात्मकता और नकारात्मकता के बीच अंतर नहीं बता सकते। वे शैतान व सिद्धांत, नियम और स्वभाव के अनुसार जीते हैं। वे घमंडी, आत्म अभिमानी, लापरवाह और स्वेच्छाचारी हैं। वे सभी शैतान के प्रतिरूप हैं और परमेश्वर का विरोध करने के लिए शैतान के साथ साजिश करते हुए भ्रष्ट हो गए हैं। फिर भी इस बात को समझते नहीं। परमेश्वर सृष्टि के रचयिता हैं और मनुष्य के स्वभाव को जानते हैं कि वह काफ़ी हद तक भ्रष्ट हो गया है। केवल परमेश्वर ही मनुष्य की शैतानी प्रकृति को उजागर कर उसकी कांट छांट कर सकते हैं। मनुष्य को मनुष्य की तरह रहने और काम करने का तरीका बता सकते हैं और मानव जाति को पूरी तरह से जीतने, शुद्ध करने और बचाने का काम कर सकते हैं। परमेश्वर के अलावा कोई भी सृजित जीव मानव के भ्रष्टाचार के सार को नहीं समझ सकता और निश्चित रूप से मनुष्य को मनुष्य की तरह कार्य करने के तरीके का सत्य नहीं बता सकता।
हाँ।
इसलिए अगर परमेश्वर पूरी तरह से भ्रष्ट मानव जाति को शैतान के चंगुल से निकालना चाहते हैं और उसे बचाना चाहते हैं तो यह केवल तभी हो सकता है जब परमेश्वर का देहधारण व्यक्तिगत रूप से सत्य और परमेश्वर के स्वभाव को अभिव्यक्त करता है और मनुष्य को वह सारा सत्य बताता है जो उसके पास होना आवश्यक है, जिससे मनुष्य सत्य को परमेश्वर को समझ सकता है। केवल तभी मनुष्य शैतान को त्याग और अस्वीकार कर सकता है और परमेश्वर के पास वापस लौट सकता है।
हाँ।
हम्म, मैं सहमत हूँ।
इसके अलावा परमेश्वर के देहधारण का कार्य सभी प्रकार के मनुष्यों को उजागर करता है। सारे मनुष्य घमंडी हैं और ये मानने से इनकार करते हैं। जब परमेश्वर सत्य को अभिव्यक्त करने के लिए देह धारण करते हैं तो मनुष्य सदैव अपनी अवधारणाओं के साथ प्रतिक्रिया, प्रतिरोध और लड़ाई करता है।
सही है।
इस तरह परमेश्वर का प्रतिरोध करने और धोखा देने की भ्रष्ट मानव जाति की सच्चाई पूरी तरह से उजागर हो जाती है और परमेश्वर मनुष्य के भ्रष्टाचार और उनकी सही प्रकृति के आधार पर उसका न्याय करते हैं।
इसी तरह परमेश्वर द्वारा मानव जाति के विजय, शुद्धिकरण और पूर्णता का कार्य आसानी से पूरा किया जा सकता है। परमेश्वर के वचनों के न्याय के माध्यम से मनुष्य को धीरे धीरे जीता और शुद्ध किया जाता है। मनुष्य को पूरी तरह जीता जाता है तो वह देहधारी परमेश्वर की आज्ञा का पालन करने लगता है। वह परमेश्वर के न्याय और ताड़ना को स्वीकार कर आज्ञा पालन करता है और परमेश्वर के कार्य का अनुभव करता है। वह सत्य की खोज करने के लिए तैयार होता है और फिर कभी शैतान के सिद्धांत और नियमों के अनुसार नहीं जीता है। जब मनुष्य पूरी तरह से परमेश्वर के वचन के अनुसार जीता है, तब परमेश्वर ने शैतान को पूरी तरह से पराजित किया होता है। भ्रष्ट मनुष्य शैतान के विरुद्ध उनकी जीत का अवशेष बन जाता है।
सही है।
वास्तव में परमेश्वर भ्रष्ट मानव जाति को शैतान के चंगुल से निकालते हैं।
हाँ सही बोल रहे हैं।
सही कहा।
ऐसा प्रभाव केवल देहधारी परमेश्वर के कार्य में हो सकता है। यह मानव जाति को बचाने के लिए परमेश्वर के देह धारण करने की ज़रूरत है। वे ही मानव जाति को बचा सकते हैं। परमेश्वर जिन लोगों का इस्तेमाल करते हैं वे मानव जाति के छुटकारे और बचाव का कार्य करने में सक्षम होते हैं।
अब मैं थोड़ा साफ़ साफ़ समझ पाया। मनुष्य को शैतान ने भ्रष्ट कर दिया है क्योंकि उसके पास सत्य को पहचानने का अभाव है। परमेश्वर के लिए मानव जाति को बचाने, शैतान के कार्यक्षेत्र से बचाने का सबसे अच्छा तरीका है। मनुष्य के आमने सामने परस्पर व्यवहारिक और असली संवाद करना है ताकि मनुष्य का न्याय करने और उजागर करने के लिए सत्य को अभिव्यक्त किया जा सके।
हाँ।
केवल इसी तरीके से परमेश्वर मनुष्य को जीत सकते हैं और मनुष्य को उनके पास वापस लौटने और उनकी आज्ञा का पालन करने में सक्षम बना सकते हैं।
हाँ।
जब मनुष्य परमेश्वर के वचन के सामने आता है तभी उसे परमेश्वर के वचन का न्याय और शुद्धिकरण प्राप्त हो सकता है और वो परमेश्वर की बुद्धिमत्ता को अनुभव कर सकता है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
तभी मनुष्य अपने आप को परमेश्वर के चरणों में दंडवत कर सकता है और परमेश्वर का सम्मान और पश्चाताप कर सकता है।
हम्म।
और केवल तभी वो परमेश्वर के कार्य का पालन कर सकता है और पूर्ण किया जा सकता है।
हाँ
सही बात है।
परमेश्वर का देहधारण मानव जाति को बचाने का सबसे प्रभावशाली तरीका है। परमेश्वर को मनुष्य का इस्तेमाल करना होता तो वो इस प्रकार का प्रभाव कभी हासिल नहीं कर सकता।
सही बात है।
हाँ मनुष्य के साथ देहधारी परमेश्वर का संवाद सचमुच मनुष्य को उजागर कर देता है कि वो कौन है। इस तरह देहधारण के ज़रिए मनुष्य के विद्रोह और प्रतिरोध तथा उसकी प्रकृति और सार सब उजागर हो जाते हैं। इसके अलावा मनुष्य की अवधारणाएँ, कल्पनाएँ और सभी प्रकार की धारणाएँ स्पष्ट हो जाती हैं।
हाँ।
परमेश्वर मनुष्य के न्याय और शुद्धिकरण के लिए मनुष्य के भ्रष्टाचार को लक्ष्य बनाकर सत्य को अभिव्यक्त करते हैं। ये परमेश्वर के लिए मानव जाति को बचाने का बेहतरीन तरीका है।
हाँ।
हाँ।
मनुष्य जाति को बचाने के लिए परमेश्वर के देहधारण का कार्य सचमुच व्यवहारिक है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
केवल जब परमेश्वर देह धारण करते हैं और लोगों के बीच कार्य करने आते हैं, मनुष्य के भ्रष्टाचार, प्रकृति और सार को उजागर करने के लिए सत्य को अभिव्यक्त करते हैं, मनुष्य को बचाया और शुद्ध किया जा सकता है।
सही है।
हम्म।
हम भ्रष्ट मनुष्यों को परमेश्वर के देह धारण की सबसे अधिक ज़रूरत है।
हाँ, हाँ।
अगर हम केवल ऊँचे स्वर्ग के परमेश्वर में विश्वास करते हैं और सिर्फ़ धार्मिक दुनिया के खाली सिद्धांतों को समझते और उनके बारे में बात करते हैं तो हम परमेश्वर को कभी भी जान नहीं पाएँगे और कभी भी परमेश्वर द्वारा बचाए नहीं जा सकेंगे।
सही सही बात है।
हाँ, भ्रष्ट मनुष्य को सचमुच अपने न्याय और शुद्धिकरण के लिए परमेश्वर के व्यक्तिगत रूप से देह धारण करने की ज़रूरत है, अगर वो खुद को बचाया जाना चाहता है।
हाँ।
मनुष्य के साथ देहधारी परमेश्वर के परस्पर संवाद के दौरान वे मनुष्य को आमने सामने परमेश्वर को समझने और जानने का मौका देते हैं, क्योंकि असली सत्य की खोज करने वाले अंत के दिनों के मसीह के न्याय और शुद्धिकरण को स्वीकार करते हैं। वे स्वाभाविक रूप से परमेश्वर की आज्ञा का पालन करने में सक्षम होते हैं और उन्हें शैतान के कार्य क्षेत्र से पूरी तरह से बचा लिया जाता है। क्या यह परमेश्वर के लिए मानव जाति को बचाने और पूर्ण करने का सबसे अच्छा तरीका नहीं है?
हाँ, ये मुझे सही लग रहा है।
हाँ, हाँ।
हम्म।
क्योंकि परमेश्वर ने देह धारण किया है, हमें परमेश्वर के साथ आने और उनके असली कार्य का अनुभव करने का अवसर मिला और हमें परमेश्वर के वचन की आपूर्ति प्राप्त करने तथा उनके द्वारा मार्गदर्शित होने का मौका मिला, ताकि हम परमेश्वर पर भरोसा करना, परमेश्वर की आज्ञा मानना और उनको सचमुच प्रेम करना शुरू कर सकें।
हम्म।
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 अगर परमेश्वर ने मानव जाति के उद्धार का कार्य करने के लिए देहधारण नहीं किया होता तो यह व्यवहारिक प्रभाव हासिल नहीं किया जा सकता था।
हाँ।
आइए अब हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन के कुछ और अंश पढ़ें। पृष्ठ तेरह सौ सत्तावन पलटें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, देह में किए गए उसके कार्य के विषय में सबसे अच्छी बात यह है कि वो सटीक वचनों एवं उपदेशों को और मानव जाति के लिए अपनी सटीक इच्छा को उन लोगों के लिए छोड़ सकता है जो उसका अनुसरण करते हैं, ताकि बाद में उसके अनुयायी अत्यधिक सटीकता एवं अत्यंत देह में किए गए उसके समस्त कार्य और समूची मानव जाति के लिए उसकी इच्छा को उन लोगों तक पहुँचा सकते हैं जो इस मार्ग को स्वीकार करते हैं। केवल मनुष्य के बीच देह में प्रकट परमेश्वर का कार्य ही सचमुच में परमेश्वर के अस्तित्व और मनुष्य के साथ रहने के तथ्य को पूरा करता है। केवल ये कार्य ही परमेश्वर के मुख को देखने, परमेश्वर के कार्य की गवाही देने और परमेश्वर के व्यक्तिगत वचन को सुनने हेतु मनुष्य की इच्छा को पूरा करता है।
ये प्रभु का वचन है।
वो कार्य जो भ्रष्ट मनुष्य के लिए सबसे अधिक मूल्य रखता है, वो ऐसा कार्य है जो सटीक वचनों एवं अनुसरण करने के लिए स्पष्ट लक्ष्यों को प्रदान करता है और जिसे देखा एवं स्पर्श किया जा सकता है। केवल वास्तविकता से संबंधित कार्य एवं समयानुसार मार्गदर्शन ही मनुष्य की अभिरुचियों के लिए उपयुक्त होते हैं और केवल वास्तविक कार्य ही मनुष्य को उसके भ्रष्ट एवं दूषित स्वभाव से बचा सकता है। इसे केवल देहधारी परमेश्वर के द्वारा ही हासिल किया जा सकता है। केवल देहधारी परमेश्वर ही मनुष्य को उसके पूर्व के भ्रष्ट एवं दूषित स्वभाव से बचा सकता है। इसलिए भ्रष्ट मानव जाति को देहधारी परमेश्वर के उद्धार की और अधिक आवश्यकता है और उसे देहधारी परमेश्वर के प्रत्यक्ष कार्य की और अधिक जरूरत है। मानव जाति को जरूरत है कि देहधारी परमेश्वर उसकी चरवाही करे, उसकी आपूर्ति करे, उसकी सिंचाई करे, उसका पोषण करे, उसका न्याय एवं उसकी ताड़ना करे और उसे देहधारी परमेश्वर से और अधिक अनुग्रह एवं और बड़े छुटकारे की आवश्यकता है। केवल देह में प्रकट परमेश्वर ही मनुष्य का दृढ़ विश्वास पात्र, मनुष्य का चरवाहा, मनुष्य का अति निकट सहायक बन सकता है। और पिछले समयों में एवं आज ये सब देह धारण की आवश्यकता है।
हम्म हम्म
जब परमेश्वर भ्रष्ट मानव जाति को बचाने के लिए देह धारण करते हैं, वो मानव जाति को परमेश्वर की मांगों और उनकी इच्छा, उनके स्वभाव और उनके अस्तित्व के बारे में बताने के लिए मनुष्य की भाषा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से जांच पड़ताल और खोज करने की जरूरत के बिना मनुष्य परमेश्वर की इच्छा को समझकर परमेश्वर की मांगों को जान सकता है।
हम्म।
इस तरीके से वो परमेश्वर की व्यावहारिक समझ और ज्ञान भी प्राप्त कर सकता है। जिस तरह अनुग्रह के युग में पतरस ने प्रभु यीशु से पूछा था, हे प्रभु, यदि मेरा भाई अपराध करता रहे तो मैं कितनी बार उसे क्षमा करूं? क्या सात बार तक? यीशु ने पतरस से सीधे कहा था, मैं तुझसे यह नहीं कहता कि सात बार तक वरन सात बार के सत्तर गुने तक। इससे हम ये देख सकते हैं कि देहधारी प्रभु यीशु जहां कहीं भी गए उन्होंने मनुष्य का पोषण और सहयोग किया, जिससे मनुष्य को सबसे व्यावहारिक और स्पष्ट आपूर्ति मिली। अंत के दिनों में सर्वशक्तिमान परमेश्वर लोगों के बीच में देहधारी हुए। मनुष्य की परिस्थिति का समाधान करने के लिए सत्य को अभिव्यक्त किया। परमेश्वर के स्वभाव और वो सब जो परमेश्वर के पास है और उनका अस्तित्व को अभिव्यक्त किया, ताकि मानव जाति का सहयोग किया जा सके। परमेश्वर में मनुष्य के विश्वास के भीतर की सभी अशुद्धियों और दुर्गुणों की ओर ध्यान दिलाया। मनुष्य को परमेश्वर की इच्छा और उनकी मांगों की जानकारी दी, जिससे मनुष्य को जीवन की सबसे व्यावहारिक और स्पष्ट आपूर्ति और पोषण मिला। उदाहरण के लिए, जब हम परमेश्वर के बारे में जाने बिना उनसे विद्रोह और प्रतिरोध करते हुए जीते हैं, परमेश्वर का वचन हमें सीधे उजागर कर हमारा न्याय करता है, जिससे हमें परमेश्वर के वचन में ये देख पाते हैं कि कैसे हमारी शैतानी प्रकृति परमेश्वर के विरुद्ध है। जब हम अपने व्यक्तिगत लाभ के लिए परमेश्वर का अनुसरण करते हैं और ऐसा करने में आत्मसंतुष्ट होते हैं, परमेश्वर हमारी कमियों को उजागर करते हैं और हमें बताते हैं कि परमेश्वर के अनुयायी के रूप में हमारी धारणाएं क्या होनी चाहिए। जब हम परमेश्वर के न्याय के हमारे अनुभव में परमेश्वर को गलत समझ लेते हैं, परमेश्वर के वचन हमें उन सच्चे इरादों की याद दिलाते हैं जिसके जरिए परमेश्वर मानव जाति को बचाते और उसका न्याय करते हैं। परमेश्वर के बारे में हमारी गलतफहमियों को दूर करते रहते हैं। परमेश्वर के चुने हुए सभी लोगों ने इस बात का गहराई से अनुभव किया कि किस तरह देहधारी परमेश्वर हमारी लगातार मदद करते हैं और हमें परिपूर्ण करते हैं।
ताकि हमें जांच पड़ताल या खोज ना करनी पड़े। परमेश्वर के व्यावहारिक पोषण और जल को प्राप्त करने के लिए हमें सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों को अधिक पढ़ना चाहिए। परमेश्वर द्वारा अभिव्यक्त किए गए वचन के माध्यम से हमें परमेश्वर की इच्छा, उनके स्वभाव और वो सब जो उनके पास है उनके अस्तित्व की समझ मिलती है। और इस समझ के जरिए हम जान पाते हैं कि हम एक सही जीवन कैसे जी सकें और शैतान के नीच कार्यों के बारे में जानें। ये देख सके कि कैसे हमने अपने आप को शैतान के द्वारा पूरी तरह से भ्रष्ट कर लिया है और ऐसा करने में अपने पाप और शैतान के काले प्रभाव को खत्म कर सकें। इसके परिणाम स्वरूप हमारा जीवन स्वभाव बदल जाता है और हम सही दिशा में आगे बढ़ने लगते हैं, सत्य की वास्तविकता के साथ जीने लगते हैं।
हाँ।
हाँ।
मुझे बताने में खुशी है कि परमेश्वर के देहधारण ने यह सब संभव कर दिया है।
हाँ।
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 परमेश्वर का धन्यवाद।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन और आपकी गवाही के माध्यम से मैं ये देखता हूं कि भ्रष्ट मनुष्य को सचमुच देहधारी परमेश्वर के उद्धार की आवश्यकता है।
हाँ सही है।
अगर परमेश्वर ने मानव के बीच में रहकर कार्य करने के लिए स्वयं देहधारण नहीं किया होता तो मानव जाति परमेश्वर की सीधी और व्यवहारिक निगरानी पाने में सक्षम नहीं होती।
हाँ।
अपने समय में प्रभु यीशु ने मनुष्य के साथ संवाद किया था, सीधे मानव जाति को सत्य का मार्गदर्शन किया था और उनकी जीवन की आपूर्ति की थी।
हाँ।
अंत के दिनों के सर्वशक्तिमान परमेश्वर भी इसी तरीके से मनुष्य के साथ आमने सामने बात करते हैं ताकि मनुष्य को पोषण दे सकें और उसकी समस्याओं को व्यवहारिक रूप से सुलझा सकें।
हाँ।
वो मनुष्य के भ्रष्टाचार को संपूर्ण रूप से उजागर करते हैं
हाँ।
और सीधे मानव जाति को परमेश्वर की इच्छा और मांगों की जानकारी देते हैं।
परमेश्वर का धन्यवाद।
ये धर्म का पालन करने और परमेश्वर के कार्य का अनुभव करने का सबसे व्यवहारिक तरीका है।
आमीन।
परमेश्वर का धन्यवाद।
मनुष्य का सीधे न्याय और शुद्धिकरण करने के लिए सिर्फ देह धारण करके ही परमेश्वर मानव जाति को पूरी तरह से बचा सकते हैं।
आमीन।
आमीन।
हाँ।
मनुष्य परमेश्वर की रचना है। केवल परमेश्वर ही मनुष्य से उस तरह प्रेम करते हैं और उसे बचाते हैं।
परमेश्वर का धन्यवाद।
उद्धार का कार्य करने के लिए मनुष्य के पुत्र के रूप में परमेश्वर का देहधारण परमेश्वर के प्रेम की बेहतरीन अभिव्यक्ति है।
हाँ।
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 परमेश्वर को अपने देहधारण और मानव जाति के उद्धार में कितनी पीड़ा सहन करनी पड़ती है। परमेश्वर को मनुष्य के प्रतिरोध, विद्रोह और सभी अवधारणाओं का सामना करना पड़ता है। यह स्पष्ट है, मनुष्य के प्रति परमेश्वर का प्रेम सचमुच महान है,
हाँ।
हाँ,
हाँ।
बहुत गहरा है।
लेकिन देहधारी परमेश्वर को स्वीकार करना आसान कार्य नहीं है। जब प्रभु यीशु आए थे, क्या उनको सूली पर नहीं टांग दिया गया था? जिन लोगों ने सचमुच प्रभु यीशु को स्वीकार किया था, वो निश्चित रूप से सत्य के प्रेमी थे। उन लोगों ने कितना ज्यादा अध्ययन किया होगा और कितनी जांच पड़ताल की होगी।
इसलिए मानव जाति को बचाने के उनके देहधारण में परमेश्वर ने काफी त्याग किया था।
हाँ।
परमेश्वर द्वारा मानव जाति का उद्धार कोई आसान कार्य नहीं है।
क्योंकि परमेश्वर ने देह धारण किया था, उन्होंने सत्य व्यक्त किया है। अगर हम उन्हें स्वीकार नहीं करते तो हम अत्यधिक विद्रोही हैं।
हाँ।
ये परमेश्वर को आँख मूंद कर पहचानने से इनकार है।
परमेश्वर ने कार्य करने और अपना वचन अभिव्यक्त करने के लिए देहधारण किया है, जिससे मनुष्य को सबसे व्यावहारिक जीवन सामग्री और पोषण मिलता है। इस तथ्य के बावजूद कि देहधारी परमेश्वर के न्याय के कार्य के संबंध में मनुष्य की अवधारणाएँ हैं, परमेश्वर ने मनुष्य को जीवन का मार्ग और चिरस्थायी उद्धार दिया है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
हाँ।
और मनुष्य उनके ऊपर निर्भर हो गया है।
सही सही है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन का दूसरा अंश पढ़ें।
आमीन।
भाई लू, क्या हम भी सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन को पढ़ सकते हैं?
हाँ बिल्कुल।
बिल्कुल।
ये भी कोई
परमेश्वर का धन्यवाद।
मेरे भाई, हमें इसी दिन का इंतजार था।
हम भी पढ़ना
हमें भी पढ़ना हम भी सर्वशक्तिमान
इधर भाई लियो।
हम भी पढ़ना
परमेश्वर के वचन पढ़ना चाहते हैं।
भाइयों और बहनों, हमने साथ साथ तैयारी की।
हाँ, उनको साथ लेंगे।
हाँ बिल्कुल।
बहुत अच्छा।
बहुत अच्छा। परमेश्वर का धन्यवाद। अंततः हम परमेश्वर के वचनों को पढ़ सकते हैं। परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
आइए हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों को पढ़ें।
ठीक है, ठीक है।
पृष्ठ तेरह सौ सैंतालीस पलटें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहता है, वह कार्य जिसे वह शरीर में करता है उसकी कल्पना करने या उसे मापने हेतु कोई तरीका नहीं है, क्योंकि उसका देह हाड़ मांस के मनुष्य के समान नहीं है। यद्यपि बाहरी आवरण एक समान है, फिर भी मूल तत्व एक जैसा नहीं है। उसका देह परमेश्वर के विषय में मनुष्य के मध्य कई धारणाओं को उत्पन्न करता है। फिर भी उसका देह मनुष्य को अत्यधिक ज्ञान अर्जित करने भी दे सकता है और वह किसी भी व्यक्ति पर विजय प्राप्त कर सकता है जो वैसा ही बाहरी आवरण धारण किए हुए है, क्योंकि वह महज एक मनुष्य नहीं है, परंतु मनुष्य के बाहरी आवरण के साथ परमेश्वर है और कोई भी पूरी तरह से उसकी गहराई को माप नहीं सकता एवं उसे समझ नहीं सकता है। यद्यपि अधिकांश लोग इस देह के कारण परमेश्वर के शत्रु बन गए हैं, फिर भी जब वह अपने कार्य को पूरा करता है तो ऐसे लोग जो उसके विरोधी हैं, वे केवल आगे से उसके शत्रु नहीं रहेंगे, बल्कि इसके विपरीत वे उसके गवाह बन जाएँगे। वे ऐसे गवाह बन जाएँगे जिन्हें उसके द्वारा जीत लिया गया है। ऐसे गवाह जो उसके अनुकूल हैं और उससे अविभाज्य हैं। वह मनुष्य को प्रेरित करेगा कि मानव के प्रति देह में किए गए उसके कार्य के महत्व को जाने और मनुष्य मानव के अस्तित्व के अर्थ के लिए इस देह के महत्व को जानेगा। मानव के जीवन की प्रगति के लिए उसके वास्तविक मूल्य को जानेगा और इसके अतिरिक्त यह जानेगा कि यह देह जीवन का एक जीवंत सोता बन जाएगा जिससे अलग होने की बात को मानव सहन नहीं कर सकता है। इस तथ्य के बावजूद कि परमेश्वर ने मानव जाति को बचाने और पूर्ण करने के लिए अंत के दिनों में अपने देहधारण में एक मनुष्य के पुत्र का रूप लिया। उन्होंने ना कोई संकेत दिया और ना ही कोई चमत्कार किए, ना ही उनमें कोई महामानव का गुण या विशाल डील डॉल है। वे मनुष्य की अवधारणाओं का निशाना भी बने। उनके इनकार, प्रतिरोध और अस्वीकार के बावजूद मसीह द्वारा व्यक्त किए गए सत्य और किए जाने वाले न्याय के कार्य ने मनुष्य को परमेश्वर के वचन की आपूर्ति दी है और उन्हें सत्य को हासिल करने और परमेश्वर के प्रकटन को देखने में सक्षम बनाया है। हालाँकि हमने परमेश्वर के असली व्यक्तित्व को नहीं देखा है, हमने उनके आंतरिक स्वभाव और उनके पवित्र सार को देखा है। मानो हमने उनके असली व्यक्तित्व को देखा हो। हमने सचमुच परमेश्वर को हमारे बीच रहते देखा है। हम महसूस करते हैं कि सिंहासन के सामने हमारा स्वर्गारोहण किया गया है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
हमने परमेश्वर के कार्य को अनुभव किया है और सिंहासन से प्रभावित होने वाले जीवन के सजीव जल की आपूर्ति का आनंद उठाया है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
अंत के दिनों में परमेश्वर के न्याय के कार्य के अनुभव से हम उन सच्चे इरादों को समझ पाए हैं जिनके साथ परमेश्वर मानव जाति को बचाते हैं। मानव जाति को बचाने के लिए परमेश्वर जो कीमत चुकाते हैं और जिन यातनाओं को सहते हैं वह सचमुच महान है। परमेश्वर हमारे लिए जो कुछ भी करते हैं उनके प्रेम की अभिव्यक्ति है। उसका लक्ष्य हमारा उद्धार करना है। हम अपनी मूर्खता के लिए अपने आप से घृणा करते हैं, परमेश्वर को प्रेम करने और उनकी आज्ञा मानने लगते हैं। परमेश्वर के कार्य के अनुभव के बाद हम सब समझ गए हैं कि हम जो बदलाव अपने आप में देखते हैं वे देहधारी परमेश्वर के उद्धार का परिणाम है।
आमीन।
अंत के दिनों के मसीह भ्रष्ट मानव जाति का सबसे बड़ा उद्धार है।
सही कहा।
वे परमेश्वर का ज्ञान और परमेश्वर की प्रशंसा पाने की दिशा में एकमात्र मार्ग है। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन का दूसरा अंश पढ़ते हैं।
हाँ ठीक है।
कृपया पृष्ठ चौदह सौ चौवन खोलें।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहता है, इस बार परमेश्वर कार्य करने आत्मिक देह में नहीं, बल्कि एक एकदम साधारण देह में आया है। यह न केवल परमेश्वर के दूसरे बार देहधारण की देह है, बल्कि ये वही देह है जिसमें वो लौट के आया है। ये बिल्कुल साधारण देह है। इस देह में दूसरों से अलग कुछ भी नहीं है, परंतु तुम उससे वो सत्य ग्रहण कर सकते हो जिसके विषय में तुमने पहले कभी नहीं सुना होगा। ये तुच्छ देह परमेश्वर के सभी सत्य वचन का मूर्त रूप है, जो अंत के दिनों में परमेश्वर का काम करती है और मनुष्यों के जानने के लिए यही परमेश्वर के संपूर्ण स्वभाव की अभिव्यक्ति है। क्या तुमने परमेश्वर को स्वर्ग में देखने की प्रबल अभिलाषा नहीं की? क्या तुमने स्वर्ग में परमेश्वर को समझने की प्रबल अभिलाषा नहीं की? क्या आपने मनुष्य जाति के गंतव्य को जानने या समझने की प्रबल अभिलाषा नहीं की? वो तुम्हें वो सब कभी नहीं बताए गए रहस्य बताएगा जो कभी कोई इंसान नहीं बता सकता, और तुम्हें वो सत्य भी बताएगा जिन्हें तुम नहीं समझते। वो परमेश्वर के राज्य में तुम्हारे लिए द्वार हैं, नए युग में तुम्हारा मार्गदर्शक है। अंत के दिनों में परमेश्वर के काम स्वर्ग पर परमेश्वर को मनुष्यों के बीच पृथ्वी पर रहते हुए दिखाना है और मनुष्यों को इस योग्य बनाना है कि परमेश्वर की आज्ञा माने, आदर करे और परमेश्वर से प्रेम करना जाने। यही कारण है कि वो देह में दूसरी बार लौट कर आया है। यद्यपि आज मनुष्य देखता है कि परमेश्वर मनुष्यों के समान है, उसकी एक नाक और दो आँखें और वो साधारण परमेश्वर है। अंत में परमेश्वर उन्हें दिखाएगा कि इस मनुष्य के अस्तित्व के बिना स्वर्ग और पृथ्वी एक अभूतपूर्व बदलाव से होकर गुजरेंगे। इस मनुष्य के अस्तित्व के बिना स्वर्ग मध्यम हो जाएगा, पृथ्वी पर संकट छा जाएगा, समस्त मानव जाति अकाल और महामारियों का शिकार बन जाएगी। परमेश्वर तुम लोगों को दर्शाएगा कि अंतिम दिनों में देहधारी परमेश्वर के उद्धार के बिना परमेश्वर ने समस्त मानव जाति को बहुत पहले ही नरक में नष्ट कर दिया होता। इस देह के अस्तित्व के बिना तुम सब सदैव ही पापियों और अपराधियों में प्रमुख और शव समान होते। तुम सबको यह जानना चाहिए कि बिना इस देह के अस्तित्व के बिना समस्त मानव जाति को एक अवश्यंभावी संकट का सामना करना होगा और अंत के दिनों में मानव जाति के लिए परमेश्वर के कठोर दंड से बच पाना कठिन होगा।
इस साधारण शरीर के जन्म के बिना तुम सबकी दशा ऐसी होगी जिसमें ना जीवन होगा, ना मौत आएगी, चाहे तुम लोग उसकी कितनी भी खोज करो। इस शरीर के अस्तित्व के बिना तुम सब आज इस सत्य को नहीं पा सकोगे और न परमेश्वर के सिंहासन के पास आ पाओगे, बल्कि तुम सभी परमेश्वर से दंड पाओगे, क्योंकि आपने जघन्य पाप किए हैं। क्या तुम सब जानते हो? यदि परमेश्वर का वापस देह में लौटना ना होता तो किसी को भी उद्धार का अवसर नहीं मिलता। और यदि उसे देह में वापस न आना होता तो उसने बहुत पहले पुराने युग को समाप्त कर दिया होता। इस प्रकार से सोचो, क्या तुम लोग परमेश्वर के दूसरे बार देहधारण नकार सकते हो? तुम सब जबकि इस साधारण मनुष्य से बहुत अधिक बड़ा लाभ प्राप्त कर सकते हो, तब तुम लोग उसे आसानी से स्वीकार करने के लिए तैयार क्यों नहीं हो?
परमेश्वर का धन्यवाद। आज की सभा में आकर बहुत अच्छा लगा।
परमेश्वर के पृथ्वी पर उद्धार का कार्य करने के लिए मनुष्य के रूप में देह धारण करने से ही संभव हुआ है कि मनुष्य का अस्तित्व आज भी बना हुआ है।
हाँ।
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 जैसे ही परमेश्वर के उद्धार का कार्य पूरा होता है, तुरंत पृथ्वी पर भारी विपदाएँ आएँगी और मानव जाति सबसे बड़े महाप्रलय से त्रस्त हो जाएगी।
सही हाँ, बात है।
सही बात है।
हाँ, अगर परमेश्वर ने देह धारण नहीं किया होता तो मनुष्य काफी समय पहले समाप्त हो चुका होता। हम कभी इतने लंबे समय तक नहीं रह सकते थे।
हाँ।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन के दूसरे अंश को पढ़ते हैं। कृपया पृष्ठ चौदह सौ छप्पन खोलें।
भाई लू, यह अंश मैं पढ़ूँगा।
बहुत अच्छा।
आज जो कुछ तुम लोगों के पास है वह इसी देह के कारण है, क्योंकि परमेश्वर इस देह में है, इसीलिए तुम सबको जीने का मौका मिला। यह उत्तम भविष्य या भाग्य जो तुम सबने पाया है वो इस साधारण मनुष्य के कारण है। न केवल इतना, परंतु अंत में समस्त जातियाँ इस साधारण मनुष्य की उपासना करेंगी, साथ ही साथ धन्यवाद देंगी और इस मामूली से व्यक्ति की आज्ञा का पालन करेंगी, क्योंकि इसी ने समस्त मानव जाति का उद्धार करने के लिए सत्य, जीवन और मार्ग दिया है। परमेश्वर और मनुष्यों के बीच के संघर्ष को शांत किया है। परमेश्वर और मनुष्यों को निकट ले आया है और उनके बीच विचारों का संचार किया है। इसी ने परमेश्वर को और भी अधिक महान महिमा प्रदान की है। क्या ऐसा साधारण व्यक्ति तुम्हारे विश्वास और श्रद्धा के योग्य नहीं है? क्या ये साधारण देह मसीह कहलाने के उपयुक्त नहीं है?
क्या ऐसा साधारण मनुष्य मनुष्यों के बीच परमेश्वर की अभिव्यक्ति नहीं हो सकता? क्या ऐसा व्यक्ति जो मानव जाति को संकट से बचने में सहायता करता है, वो तुम लोगों के प्रेम और अवलंबन के योग्य नहीं है? यदि तुम सब उसके मुख से निकले सत्य को नकारो, तुम लोग अपने बीच में उसके अस्तित्व को अप्रिय जानो, तब तुम सबकी नियति क्या होगी?
अब पृष्ठ चौदह सौ सत्तावन पर चलें। भाई वोंग, क्या आप इसे पढ़ेंगे?
ठीक है। यीशु के कार्य के बिना मानव जाति दुखों से पार नहीं पा सकती थी, परंतु बिना आश के देह धारण के जो क्रूस से उतर आए हैं वो कभी परमेश्वर की सराहना नहीं पा सकते थे या नए युग में प्रवेश नहीं कर सकते थे। इस साधारण मनुष्य के आगमन के बिना तुम सबको कभी भी यह अवसर नहीं मिलता या तुम लोग कभी भी इस योग्य नहीं हो सकते कि परमेश्वर के सच्चे मुख का दर्शन कर सको, क्योंकि तुम जैसों को तो बहुत पहले ही नष्ट कर दिया जाना चाहिए था। परंतु दूसरी बार परमेश्वर के देहधारण के आगमन के कारण परमेश्वर ने तुम्हें क्षमा किया है और तुम लोगों पर दया दिखाई है। खैर, मैं अंत में इन शब्दों के साथ तुम सबसे विदा लेना चाहता हूँ। ये साधारण सा मनुष्य जो देहधारी परमेश्वर है, तुम लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यही वो सबसे बड़ा काम है जिसे परमेश्वर ने मनुष्यों के बीच पहले से ही कर दिया है।
हाँ।
हाँ। हाँ।
हाँ, मैं अंधा और अनजान रहा। मुझे परमेश्वर का कोई ज्ञान नहीं था। देहधारी परमेश्वर अपना कार्य करते हैं और अपना वचन अभिव्यक्त करते हैं, जिसका उद्देश्य पूरी तरह से मानव जाति को बचाना है,
हाँ।
हाँ।
मनुष्य को लाभ देना और उसे उसके शानदार गंतव्य की ओर ले जाना है।
हाँ।
हम्म, सही है।
मानव जाति को बचाने के लिए परमेश्वर अपने आप को निचले स्तर पर लेकर आए, लेकिन मैं न केवल उनका स्वागत नहीं करता, बल्कि मैं अभी भी स्वर्ग के परमेश्वर की आस में हूँ। अभी भी उम्मीद लगाए हूँ कि स्वर्ग के राज्य में हमारा आरोहण किया जाएगा। जहाँ तक देहधारी परमेश्वर की बात है, न केवल मैं ये देखने में विफल रहा कि वे कितने सुंदर हैं और कैसे गुप्त रूप से अपने आप को निचले स्तर तक लेकर आए हैं, यहाँ तक कि मैं उनके बारे में धारणाएँ बनाता रहा, उनको अस्वीकार करता रहा। मैं कितना घमंडी, अहंकारी, भ्रष्ट और मूर्ख हूँ।
हाँ।
केवल अब जाकर मैं अंततः समझ पाया हूँ कि अंत के दिनों में न्याय का कार्य करने के लिए परमेश्वर का देह धारण करना उनके असीम प्रेम को दर्शाता है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
केवल परमेश्वर के देह धारण को स्वीकार करके और उनके सामने स्वर्गारोहित होकर ही हमें बचाए जाने की उम्मीद होती है।
देहधारी परमेश्वर का धन्यवाद। ये कितना बड़ा सम्मान है है ना? हाँ?
हमें परमेश्वर का इंतज़ार है। अभी भी उद्धार की उम्मीद बाकी है।
उम्मीद बाकी है। इन गुजरे हुए सालों में मैंने हमेशा प्रभु यीशु के अनुयायियों से ईर्ष्या की थी। वे उनके साथ दिन रात आमने सामने रहते थे, सीधे उनके वचन को सुनते थे।
आमीन।
कितना बड़ा भाग्य था उनका।
आमीन।
कितना बड़ा भाग्य था उनका।
आमीन।
सचमुच बहुत बड़ा भाग्य है।
सही है।
मैंने अपनी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी प्रभु का विश्वास किया है और ऐसा एक पल भी नहीं गुजरा जब मैंने प्रभु को आमने सामने देखने, उनके पास रहने की उम्मीद न की हो। आज अंततः मेरा ये सपना सच हो गया है।
हाँ।
मैं सचमुच भाग्यवान हूँ।
हाँ।
कितना बड़ा भाग्य देहधारी परमेश्वर मानव जाति के लिए लेकर आए हैं।
आमीन। आमीन।
आमीन।
बहुत अच्छी बात है।
प्रभु के आगमन के लिए मेरी प्रार्थनाओं का अंततः जवाब मिल ही गया है।
हाँ।
मैंने अंततः प्रभु का प्रकटन देख लिया है और उनके साथ आमने सामने आ गया हूँ।
हाँ।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
अब जबकि स्वयं परमेश्वर न्याय और ताड़ना का कार्य करने के लिए शरीर में आ गए हैं, तो अंततः कुछ उम्मीद जग गई है कि हमें बचाया जा सकता है और हम स्वर्ग के राज्य में प्रवेश पा सकते हैं।
हाँ, कुछ उम्मीद बाकी है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
उम्मीद बाकी है।
परमेश्वर का धन्यवाद।
ये हम सभी के लिए सर्वाधिक दुर्लभ और बहुमूल्य अवसर है।
आमीन। आमीन।
बहुत अच्छा। हम कितने भाग्यशाली हैं।
ओह, जब मैं प्रभु के आमने सामने आने की कल्पना करता हूँ, मुझे महसूस होता है। ओह, पूरी तरह से अभिभूत।
कभी कल्पना नहीं की थी कि कभी प्रभु के आमने सामने आ सकता हूँ।
हाँ हाँ।
मेरे विश्वास के सारे वर्षों में ये मेरी सबसे बड़ी उम्मीद रही है।
हाँ, ये सही है, ये बिल्कुल सही है।
अब मेरी इच्छा अंततः पूरी हो गई है।
आमीन।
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 हर जाति आखिरकार पूजेगी इस मामूली इंसान को।